ये गाईज विलकम टू माई चैनल गाईज आप देख रहे हैं अपना चैनल रेखा क्रियेशन गाईज आज की वीडियो में हम बहुत ही लेटेस्ट ब्लाउज लटकन डिजाइन देखेंगे जो आजकल बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है आप इसको ब्लाउज में शूट में या फिर लहने में गाउन में कहीं पर भी अटेज कर सकते हैं बहुत ही प्यारा सा इसका लुक आता है तो यहां पर मैंने जो फैबरिक कट किया है ये ब्लाउज का है और दो पीस मैंने इसमें मतलब जो लिया है कलर वो ब्लाउज का ही उठाया है और ये किसमें रेड कलर थ Vivriq लेुए, जो बड़ी साइज का हमने पिस कट किया इसमें यह दो पिस हमारी है इई 4 Y 4 की कट हुई गट मुट्र ऑजी की ले का और यह वाज मुट्ड इस परकार से और एक हमने फ्लावज को ही छोटी सी पिस कट किया है जिसकी साइज आप देख सकते हैं कि यह ढाई भाई ढाई की है हाँ पर हमने सारे पिस्व का जो साइज है आपको बता दिया है अब हम बाद में जब आपको फ्लावर की साइज बताएंगे तो आप उसके अकोडिंग देख सकते हो किस साइज का आपको तयार मिलेगा इस प्रकार से हमने फो अठाके फोल्ड करेंगे जो वीडियो में आप आगे देखते जाएंगे गाईज यदि आपको मेरी वीडियो में कहीं पर भी डाउट होता है तो आप कमेंट करके फूस्च रखते हैं मैं सारे कमेंट रीट करती हूं और उनके रिप्लाई भी देती हूं आप मेरे चैनल प आने वाली हर एक निव वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को इसली मिलता रहे तो यहां पर हमने इस प्रकार से तीनों स्टिच कर लिया है इसी पैटन में अब हमने जो आगे का थोड़ा सा निकला हुआ फैब्रिक एक्ष्ट्रा होगा उसको हम कट कर लेंगे इसप्रकार से अटेज करना है तो आप चाहे एक की साथ ही अटेज कर लें या फिर एक-एक करके अटेज करें आप अपने अकोडिंग जैसे आपको इजी लगे तुम्हें हाँ ऊ-बार में इस प्रकार से देखिए अटेज कर लिएं अब मैं तीसरा अलग से अटेज करूं इस प्रकार से हम इश्टिश लगा लेंगे आप चाहे तो तीनों एक बार में ही सेट करके ओल्पिन टक करके लगा सकते हो अब हमारी यह जो पीसे एक बच्ची है इसमें से हम इस प्रकार से हाफ कर लेंगे इसके उपर से हम इस प्रकार से रखेंगे इस्टिश कर लेंगे दूसरी पिश्च को हम दूसरी शायड से इस प्रकार से अटेच करेंगे अब हम इसको इस प्रकार से आगे की साइड फोल्ड कर लेंगे तो यह सीधी वाली साइड हमारी इस प्रकार से आ जाएगी अब हम यहाँ पर एक लेश डालेंगे लेश आप अपने चॉइस के कोडिंग डालिए तो यहाँ पर हम इस्टिश लगा लेंगे आपकी लेश यह पतली है तो आप सिंगल इस्टिश लगाएं मेरी यहाँ पर डबल वाली है तो मैंने थोड़ा सा इस्टिश डबल कर लिया है क्योंकि यह उठा हुआ नजर ना आए गाइज इस प्रकार के यदि आपको लटकन की धेर सारी डिजाइन देखने है तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी आप वहाँ पर विजिट कीजिए आपको धेर सारी लटकन की डिजाइन मिल जाएगी ब्लाउज लटकन लहेंगा लटकन या फिर शूट के लटकन कोई भी डिजाइन बहुत ही प्यारी प्यारी है आप एक बार विजिट करके देखिए आपको जरूर पसंद आएगी तो सेंटर में हमने यहाँ पर डोरी अटेच कर लेना है सीधी साइड अंदर फोल्ड करते जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि दोरी को हम कई स्टिश में पक्का कर लेंगे क्योंकि जब इस फ्लाउर को हम पलटते हैं लटकन डिजाइन को तो यहाँ थोड़ा सा जोर पढ़ता है डोरी पे खीचने में तो आपको कई स्टिश यहाँ पे कंप्लीट कर लेनी हैं मजबूती कर लेनी है कि हमने यहाँ पर इस्टिश लगा ली इप कट कर लेंगे जो भी इस्टरा फैब्रीक होगा साइडों से कट करके इस प्रकार से निकाल देंगे और कुछ इस प्रोसेश से हम इसको पलट लेंगे देखिए अंदर के साइड से हम यहाँ इस प्रकार से पलट लेंगे गाईज आप सभी वीवर से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो देखने के बाद रिश्पोंज जरूर दिया करें आप लोग कमेंट बोक्स में जरूर बताया करें कि वीडियो आपको कैसी लगी हम आपके कमेंट का वेट करते है आप लोग कमेंट करते हैं तो हमको दिल से खुशी होती है तो यह हमारा दोनों फ्लावर इस प्रकार से रेडी हो चुके हैं देखिए इसका लुक कुछ इस प्रकार से फाइनल लुक आ गया है कितना प्यारा शा लग रहा है और आप कमेंट बोक्स में जरूर बताना कि डि देखने के लिए आप मेरे चैनल पर विजट कीजिए आपको डिजाइन जरूर पसंद आएगी हम आपके कमेंट का वेट करेंगे वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताना वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करके बिल आइ झाल झाल